हेलो फ्रेंड्स, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। भगवान की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहे। आज मैं आपके साथ पेकची के पत्ता का या कांदा के पत्ते का सब्जी शेयर करने जा रही हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक कटोरे में, भगोने में थोड़ा सा चावल का आटा और बेसन लेंगे। इसका रेशियो रहेगा चावल मतलब एक कटोरी छोटे कटोरी से रहेगा तो बेसन तीन कटोरी रहेगा। उसके बाद जीरा पाउडर डालें, हल्दी पाउडर और सरसों पाउडर, ये काली मिर्च नहीं, जीरा पाउडर ही था, और ये इस टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, खड़ा जीरा। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा इसमें आमचूर पाउडर भी डालेंगे। ये घर का आमचूर पाउडर आमचूर है इसलिए थोड़ा सा मोटा लिख दिख रहा है। सूखे को थोड़ा सा अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें पानी डालेंगे। पानी डाल के पूरा अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। ज़्यादा पतला इसका घोल तैयार नहीं करेंगे, थोड़ा सॉलिड घोल होगा। कुछ इस तरीके का देख देख सकते हैं आप लोग, क्योंकि हमें इसका लेयर लगाना है ना, तो इसके वजह से थोड़ा ये गाढ़ा रहेगा। अब ये पेकची के पत्ता को लिए हैं, इसका जो डंठल होता है साइड में जहाँ से पेड़ में अटैच रहता है उसको बिल्कुल जड़ से काटेंगे। इसी तरीके से सारा पत्ते को काट लेंगे। पत्ता पहले ही धो लिए हैं, धो के हल्का सुखा लिए हैं। पानी मतलब हल्का हल्का तो है बट ज़्यादा नहीं है। अब एक एक पत्ता लेंगे, उस एक एक पत्ता के ऊपर ये जो बेसन का घोल हम लोग तैयार किए हैं पूरे अच्छा से कोने कोने में लगा के उसके ऊपर एक पे एक लेयर बाई लेयर चिपकाते जाएंगे। और ऐसा आप आठ से दस पत्ता के साथ कर सकते हैं, मतलब जितना आपको कंफर्टेबली इसको लास्ट में फ़ोल्ड करना होता है तो जितने पत्ता को आप कंफर्टेबल फोल्ड कर सके, फोल्ड टाइट करना है उसके अकॉर्डिंग कर लेंगे। अगर पत्ता छोटा है तो दो तीन लेयर मतलब अलग अलग टेप करके चिपका देंगे। यकीन मानिए इस तरीके का ये जो पेकची का सब्जी है ना पत्ते का, वो बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी। हम लोग के घर का तो फेवरेट है, खास करके मेरी दीदी का। मेहनत तो बहुत है इस सब्ज़ी को बनाने में, मगर एक बार जब फाइनली बन के तैयार होता है ना, बहुत अच्छा लगता है। और इसमें खटाई जो आमचूर पाउडर है जो, उसको डालना कंपलसरी है, नहीं तो ये जीभ को थोड़ा सा अजीब सा फीलिंग होता है, कटकट सा फीलिंग होता है, वो करने लगता है, इसलिए खटाई इसमें ज़रूर डालिएगा। इस तरीके से लेयर लगाने के बाद फिर उस जिधर से डबल में डिवाइड होता है उधर से फोल्ड करते हुए बिल्कुल टाइटली फोल्ड करना है। ऐसा ना हो कि उसमें थोड़ा लूज सा हो, क्योंकि जब लूज रहेगा तो बाद में इसका प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अब एक बड़ा पत्ता लेंगे, बड़े पत्ते में उससे अच्छे से फोल्ड कर देंगे ताकि वो खुले ना, क्योंकि इसे बॉयल करना है ना, तो ये खुले ना। और बड़े पत्ते में लपेटने के बाद ऊपर से धागा से बांध देंगे, जिसके वजह से ये सॉलिड बन के तैयार होगा।
इस तरीके से दोनों कॉर्नर पे थोड़ा ज़्यादा लेयर कर लेंगे। इसमें गांठ नहीं देना है, क्योंकि गांठ देने के बाद लास्ट में खोलते समय थोड़ा प्रॉब्लम होता है। ऐसे सिर्फ राउंड राउंड खुल जाता है। और एक तरफ कढ़ाई बैठाते हैं, कढ़ाई में पानी जब बॉयल हो जाए, मतलब खौलने लगे पानी, तब इसमें इसे डाल देंगे। मेरा दो रोल तैयार हुआ था टोटल। तो जब ये एक तरफ से हल्का पका सा दिखने लगे, देखिए कुछ इस तरीके का कलर चेंज हो जाए, तो इसको टर्न कर देंगे। ऐसे टर्न कर करके दो तीन बार हम टर्न करके चारों तरफ से पका लेंगे। इसको ढक के नहीं पकाना है, ऐसे ही ओपन पकाना है। और जब देखिए कुछ इस तरीके का कलर हो जाए, देखिए चारों तरफ से सेम इक्वल कलर आ गया है, तब इसका ये स्टेज पे अब इसे हम निकाल देंगे। इसे लग, पकने में लगभग पाँच छः मिनट लग गए थे। और उसके बाद इसे एक जाली, अगर आपके पास बड़ा जाली हो तो जाली में निकाल दें, मेरे पास नहीं था तो मैं इसमें छन्नी में निकाल दी हूँ। और उसके बाद जब रूम बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो उसे धागे को खोल के और कट कर लेंगे। थोड़ा सा वीडियो मेरा डिलीट हो गया था। कट करने के बाद एक कढ़ाई बैठाएंगे, कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। इसमें ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, इसे शैलो फ्राई के तौर पे ही फ्राई किया जाता है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला जाता है। एक एक करके फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए फ्लेम ना ज़्यादा तेज़ होगा ना ज़्यादा बहुत कम ही होगा, बिल्कुल मीडियम मीडियम हाई कह सकते हैं इसमें फ्लेम रहेगा और उस पर फ्राई करेंगे, क्योंकि ये ऑलरेडी पक चुका है तो इसे बस करारा टेस्ट आने के लिए और बाइंडिंग सही से हो जाए इसके लिए फ्राई किया जाता है। और यकीन मानिए देखिए कितना खूबसूरत कलर आ रहा है ना, मतलब इसे ऐसे भी आप खा सकते हैं, मतलब सेल्फ फ्राई करके और पकौड़ी के तौर पे इसे खाया जाता है। ऐसे भी बहुत टेस्टी लगता है क्योंकि इसमें ऑलरेडी सब मसाला मिक्स है, नमक भी मिक्स है, तो बहुत अच्छा लगता है। हाँ, इसे पलटने के लिए आप चिमटा का ही यूज़ कीजिएगा क्योंकि कलछी से पलटने में टूट जाता है कभी-कभी। तो इस तरीके से आप सारा तेल निकालते हुए और कम तेल में ही सारा बैच तैयार कर लेंगे। देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है, ऐसे खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। हम लोग भी दोनों यूज करते हैं, मतलब सूखा भी कुछ खाएंगे और कुछ भिगो के भी खाएंगे। इसी तरीके से सेकंड बैच भी डाल लेंगे और उसे भी फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने में बस सावधानी से टर्न करने की सावधानी होती है और कुछ नहीं। मेन सावधानी से बॉयल करने के बाद बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ही कट करना होता है। कट करना ही मेन सावधानी का काम है। अगर आप गर्म में ही कट करने लगेंगे तो ये पूरी तरीके से बिखर जाएगा, इसलिए बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी आप कट कीजिए। आई मीन बॉयल करने के बाद आप एक से डेढ़ घंटा छोड़ सकते हैं। अगर आप जल्दी में हो तो उसे फ्रीजर में डाल दीजिए ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। उसके बाद आप हवा में थोड़ा देर रख दीजिए जिससे उसका नमी सूख जाए और प्रॉपर कट हो सके। कट करने के बाद जस्ट फ्राई कर लीजिए। टाइम टेकिंग थोड़ा ज़्यादा है। चलिए अब इधर मसाले की तैयारी करते हैं। उसके लिए एक प्लेट में जीरा, सरसों पाउडर, हल्दी पाउडर, काली मिर्च और ये भुना हुआ बेसन है, हल्का सा रोस्टेड है, ड्राई रोस्ट है, उस बेसन को लेंगे छोटे चम्मच से तीन चम्मच। और ये आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं आप, मगर अभी आम का सीज़न है इसलिए आम का और हरी मिर्च को पीस ली हूँ मैं, उसे दो चम्मच ली हूँ। थोड़ा आम इसमें मतलब इसमें खट्टापन थोड़ा ज़्यादा ज़रूरत, ज़रूरी होता है ताकि इसका इसका टेस्ट भी खट्टापन से अच्छा आता है और वो जो काटने की समस्या है वो भी ठीक हो जाती है। इसके बाद इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे। हींग इसमें कंपलसरी है क्योंकि ये थोड़ा गैस बनाता है सब्ज़ी, तो इसके लिए कंपलसरी है। और हींग डालने के बाद पानी डालेंगे और इसे मिक्स करके कम से कम एक मिनट के लिए रख देंगे, क्योंकि अभी हम लोग का उधर फ्राई हो रहा है तो मेरे पास टाइम काफ़ी है, तो ये मसाला फूल के तैयार हो जाएगा। अब उसी कढ़ाई में हम जो तेल बचा हुआ था उसमें मिर्च डालेंगे और ये पचफोरन है जो मेथी, सौंफ, जीरा, अजवाइन, सरसों दाना मिलकर बना हुआ होता है। जब हमारा पचफोरन लाल हो जाए और मिर्ची भी हल्का लाल हो जाए तो इसमें दो छोटे छोटे टमाटर कट करके डालेंगे। आपको जितना खट्टापन पसंद हो उसके अकॉर्डिंग आप उसमें आम का जो पल्प डाले थे ना वो कम कर सकते हैं, बस मगर टमाटर रहेगा। और टमाटर डालते के साथ ही इसमें नमक डालेंगे। नमक डालते समय ये ध्यान देंगे क्योंकि हम लोग ऑलरेडी उसमें नमक यूज़ किए हैं तो उसके अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। और थोड़ा सा फिर चीनी डालें। चीनी डालने के बाद इसे आधा से एक मिनट पकाएंगे। पकाने के बाद जब टमाटर हल्का सॉफ्ट हो जाए तो जो हमारा मसाला फूला हुआ था वो मसाला को मिक्स करेंगे और मसाला को अच्छे से कंटिन्यू चलाते हुए तीन दो मिनट के लगभग भूनेंगे और कम फ्लेम पे मसाला को भूनेंगे। जब मसाला हमारा हल्का भून जाए और तली में देखिए इस तरीके से हल्का ट्रांसपेरेंट सा दिखने लगता है तो अब इसमें पानी डालेंगे। शुरू में पानी थोड़ा सा डाल के मसाला को अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि बेसन इसमें डाला हुआ है तो मसाला थोड़ा सा बंधा बंधा सा होता है। उसके बाद जब मसाला खुल जाए तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब जितना रिक्वायरमेंट हो, आप जितना जूस रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग जूस रखेंगे। और जब जूस में हल्का बॉयल आ जाए, कुछ इस तरीके का बॉयल आ जाएगा, मतलब प्रॉपर बॉयल आ जाए, तो उसके बाद उसमें जो हम बनाए हैं उसे डालेंगे। फ्लेम कम करके डालेंगे और डालने के बाद पूरे जब इसे ज़्यादा फिर नहीं खौलाना है, एक बॉयल आने तक बस, मतलब डाले, डालने के बाद फुल फ्लेम किए, फुल फ्लेम करने के बाद एक बॉयल जैसे ही आएगा।
अब चलिए बॉयल आ ही गया है तो लगे हाथ गरम मसाला मिला ही देते हैं। इसे ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है, बस गरम मसाला मिलाए और निकालते वक्त तो मिल ही जाएगा। इसे अब ढक देंगे और गैस को बंद कर देंगे।
बंद करने के बाद सर्व कर दिए। इसी के साथ मेरा लजीज टेस्टी और बहुत ही मतलब इसका तुलना किसी से नहीं किया जा सकता, इतना मस्त सा सब्जी बनके तैयार हो गया।
sabji को बनाने में टाइम तो थोड़ा ज़्यादा ज़रूर लगता है, टाइम भी ज़्यादा लगता है, मेहनत भी ज़्यादा लगता है, मगर वो है ना कि मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है, तो ये मीठा नहीं मगर टेस्टी ज़रूर है, बहुत टेस्टी बनता है इस तरीके से। बस सावधानी दो जगह पे यहाँ पे दे, देना पड़ता है। एक तो जब जिस वक्त हम लोग फोल्ड करते हैं उस वक्त बिल्कुल टाइटली फोल्ड करना होता है, लूज बिल्कुल ना हो, मतलब अंदर में गैप ना हो, ताकि पत्ता एक दूसरे से बिल्कुल चिपका हुआ हो। और फिर उसके बाद सेकंड मतलब सावधानी बरतना पड़ता है, जब हम लोग उसे बॉयल करते हैं तो बॉयल करने के बाद बिल्कुल ठंडा हो जाए, और इसे ज़्यादा अच्छा है कि आप हवा में ठंडा करें। और जब हवा में ठंडा होने के बाद वो खुद आपको देखने में ना, जिसे हम बॉयल करके निकालते हैं तो थोड़ा सॉफ्ट सॉफ्ट सा लगता है, और उस वक्त तो, तो वो थोड़ा सा हार्ड ज़रूर हो जाता है। और हार्ड होने के बाद उसका धागा को अच्छे से खोलेंगे और सावधानी से शार्प चाकू का यूज करते हुए उसे कट करेंगे। कट करने के बाद और फिर बाकी सब प्रोसेस तो बिल्कुल जनरल sabji की तरह है, आई मीन वो कह सकते हैं आपकी कोफ्ता की तरह है, तो उस तरीके से सारा फॉलो कर लेंगे। आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो, मेरा मेहनत अच्छा लगा हो। इस तरीके से आप बना के खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है, यकीन माने बहुत बहुत टेस्टी लगता है। हम लोग को तो बहुत अच्छा लगता है। आप भी एक बार ट्राई कर के देखिएगा, उसके बाद अपना रिव्यू हमको दीजिएगा। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही आगे बढ़ें, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए bye, love you all, take care.